नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, स्त्री हो या पुरुष, विवाह दोनों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण बात है। विवाह के बाद दोनों का ही जीवन बदल जाता है और एक नए जीवन की शुरुआत होती है। हमारे शास्त्रों में स्त्री और पुरुष दोनों के लिए भी कुछ नियम बनाए गए हैं, लेकिन जिनका पालन करना उनके लिए हर दृष्टि से हितकारी होता है। हमारे शास्त्रों में कुछ ऐसी बातें बताई गई है जिन्हें विवाह के बाद स्त्री तथा पुरुष दोनों को ही करना चाहिए ताकि उनका आपसी सौहार्द बना रहे और पारिवारिक जीवन में सुख शांति रहे। विवाहित महिलाओं को भी शास्त्रों में बताई गई इन बातों का हमेशा ध्यान रखना चाहिए, अन्यथा घर में द्वेष, क्लेश, चिंता, कलह इत्यादि प्रकार के विकार उत्पन्न हो सकते हैं और घर का सौभाग्य दुर्भाग्य में बदल जाता है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं विवाहित महिलाओं को कौन से गहने पहनने नहीं चाहिए, क्योंकि इन गहनों को पहनने से maa lakshmi रुष्ट हो जाती है। इसके साथ ही पति के प्राणों पर भी संकट खड़ा हो जाता है। इसलिए महिलाओं को खासकर इन गहनों को पहनते समय शास्त्रों में बताई गई इन बातों को अवश्य ध्यान में रखना चाहिए। तो आइए जान लेते हैं। पर उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही वीडियो को एक लाइक करना ना भूलें। सबसे पहले बात करते हैं उन कार्यों के बारे में जिन्हें विवाहित महिलाओं को अवश्य करना चाहिए ताकि घर में सुख शांति बनी रहे। परिवार चाहे अमीर हो या गरीब, हर परिवार का मान सम्मान होता है। इसलिए परिवार की बहू को भी ऐसा कोई काम करना नहीं चाहिए जिससे उस परिवार के मान सम्मान को ठेस पहुंचे और परिवार के सदस्यों को समाज में शर्मिंदा होना पड़े। सबसे पहली बात, वास्तुशास्त्र की दृष्टि से प्रतिदिन घर में ईश्वर की पूजा, भक्ति, व्रत, उपवास, दान इत्यादि कार्य पूरे विधि विधान से हो, यह उस घर की सुख समृद्धि के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। और घर का प्रत्येक सदस्य ईश्वर की आराधना करे, इस बात की जिम्मेदारी भी विशेष रूप से उस घर की महिलाओं की होती है तथा घर के सदस्यों में एवं बच्चों में अच्छे संस्कारों को डालना भी एक महिला के हाथों में ही होता है। साथ ही हर अतिथि का स्वागत और आदर सत्कार प्रेम पूर्वक करना भी घर की महिलाओं की जिम्मेदारी होती है। जिस घर के सदस्यों में संस्कार और परंपराओं के प्रति आदर होता है, उस घर में हमेशा सकारात्मकता रहती है और सकारात्मक वातावरण में ही maa lakshmi निवास करती है। दूसरी बात, कहा जाता है कि मुंह से निकली गई कोई बात वापस नहीं ली जा सकती। इसलिए दोस्तों, घर की महिला हो या पुरुष, अपने घर के किसी भी बड़े बुजुर्ग या किसी भी सदस्य को भला बुरा कहना नहीं चाहिए। जो आप पर आश्रित हो या आपके सहारे पे जीवन गुजार रहे हो, उनका भी अपमान करना नहीं चाहिए। आपके गुस्से में बोले गए शब्द आपके दुर्व्यवहार से आहत होकर हो सकता है कि वह व्यक्ति भी मन ही मन आपके लिए अमंगल की कामना करता हो। इस प्रकार पूरे घर में ही नकारात्मक ऊर्जा व्याप्त हो जाती है और घर में अनिष्ट जरूर होता है। विशेषकर महिलाओं को अपनी जुबान पर संयम अवश्य रखना चाहिए और घर में गाली गलौज और अपशब्दों का प्रयोग कभी करना नहीं चाहिए, नहीं तो लक्ष्मी जी ऐसे घर में बिल्कुल भी रहना पसंद नहीं करती जहाँ पर घर की महिलाएं अपशब्द में बातें करती है।
तीसरी बात, कभी भी अपने परिवार की किसी भी बात को या विवाद को अनावश्यक हो तो घर के बाहर लेकर ना जाए। अपने परिवार के सदस्य की बुराई या चुगली समय बिताने के उद्देश्य से ना करे, बल्कि उन बातों को नजरअंदाज करके उस समय का सदुपयोग करे। घर के बड़े बुजुर्गों की राय के बिना बड़े फैसले ना ले। परिवार के सदस्यों से, विशेषकर अपने पति से कुछ भी ना छिपाए और ना ही झूठ बोले। दोस्तों, किसी भी विवाहित महिला का रहन सहन भी उस परिवार की खुशहाली का कारण हो सकता है और यदि वह कुछ ऐसी चीजें पहन लेती है जो कि शास्त्रों में एक विवाहित महिला को पहनना वर्जित है, तो उस घर की वास्तु भी नाराज हो जाती है। आइए आप जानते हैं वह कौन सी चीजें हैं जिन्हें किसी भी विवाहित महिला को पहनना नहीं चाहिए। सबसे पहली बात दोस्तों, सफेद रंग यूं तो शांति का प्रतीक होता है और अक्सर लोग इसे पहनते भी हैं, लेकिन फिर भी शास्त्रों में किसी भी सौभाग्यवती महिला को पूरे सफेद रंग के कपड़े कभी पहनने नहीं चाहिए, क्योंकि महिलाओं के लिए सफेद रंग वैधव्य का प्रतीक होता है। इसी तरह दोस्तों, विवाहित महिलाओं को पूरे काले रंग के कपड़े भी कभी पहनने नहीं चाहिए, इससे शनि का प्रकोप होता है। दूसरी बात दोस्तों, आपने देखा ही होगा कि विवाहित महिलाएं अपने पैरों में पायल और बिछिया जरूर पहनती है, क्योंकि यह सौभाग्य की निशानी होती है। लेकिन यह चांदी यानी किसी भी धातु का हो सकता है, मगर सोने का कभी भी नहीं होता है। दोस्तों, सोने को लक्ष्मी का रूप माना जाता है, इसलिए किसी भी विवाहित महिला को अपने पैरों में सोने के आभूषण कभी पहनने नहीं चाहिए। इससे माता लक्ष्मी का अपमान होता है और वे हमसे क्रोधित हो जाती है। तीसरी बात, काले रंग की चूड़ियां भी किसी विवाहित महिला को पहनना वर्जित है और किसी भी शुभ अवसर या पूजा पाठ में तो बिल्कुल भी पहनना नहीं चाहिए, क्योंकि काला रंग अपशकुन माना जाता है और यह शनि को आकर्षित करता है। इसलिए विवाहित महिलाओं को किसी भी सुहाग के सामान में और विशेषतः चूड़ियों में काले रंग का इस्तेमाल कभी भी करना नहीं चाहिए। तो दोस्तों, ये थे वो गहने जो विवाहित महिलाओं को कभी पहनने नहीं चाहिए। अगर ये जानकारी आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट में जय maa lakshmi अवश्य लिखे, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप ऐसे आध्यात्मिक जानकारी वाले वीडियो देख सके। धन्यवाद।